Once again friend welcome to your channel. आज वाली इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Instagram से जुड़ी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन पर। दोस्तों, अगर आप Instagram यूजर है, जैसे ही आप अपने Instagram को ओपन करते हैं, अगर आपको इस तरह के error का सामना करना पड़ता है, try again later we limit how often you can do certain things on Instagram like following people to protect our community. तो इस प्रकार के error को आप किस तरह से दूर कर सकते हैं, वीडियो को लंबी नहीं करेंगे, छोटी रखेंगे, शॉर्ट में आपको इसका सोल्यूशन बताने की कोशिश करूंगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बेल आइकन को प्रेस करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। लेकिन दोस्तों, सॉल्यूशन पर जाने से पहले आप सभी को रीजंस का पता होना चाहिए। अगर आपको किसी प्रॉब्लम के रीजन का पता चल जाता है तो उसका जो सॉल्यूशन है वो ईजी हो जाता है। तो दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको उस प्रॉब्लम के कुछ रीजन्स बताने वाला हूँ, हो सकता है आपसे गलती हो गई हो। तो सबसे पहला रीज़न ये है कि आपने किसी पोस्ट को लगातार लाइक किया हो, डिसलाइक किया हो, या फिर जो भी पोस्ट आपके सामने लगातार आती गई आप उस पर लाइक बार बार करते रहें, या फिर आपने एक साथ बहुत सी पोस्ट पर जो लाइक किया है उसको अनलाइक कर दिया है, या फिर आप लगातार कमेंट कर रहे हैं, एक सा कमेंट कर रहे हैं, तब Instagram को लगता है कि कोई यूजुअल एक्टिविटी इस अकाउंट से हो रही है, तब इस तरह का error आपके सामने आ सकता है। और दूसरा दोस्तों, अगर आप अपने फॉलोअर्स को बढ़ाने के लिए किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज करते हैं तब भी इस तरह की प्रॉब्लम आपके सामने आ सकती है, या एक साथ आप बहुत से लोगों को फॉलो कर लेते हैं, क्योंकि गाइज जब आप किसी को फॉलो करते हैं बड़ी संख्या में तो उनमें से कुछ लोग ऐसे होते हैं जो आपको फॉलो बैक करते हैं। कुछ लोग फॉलोअर्स को बढ़ाने के लिए ऐसी गलती कर देते हैं जिससे Instagram की जो कम्युनिटी गाइडलाइंस है उसका उल्लंघन हो जाता है। तो आपको ये गलती नहीं करनी है। अगर आपसे ये गलती हो चुकी है तब मैं आपको अब इसका सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। सॉल्यूशन इसके दो से तीन हो सकते हैं। तो पहले सॉल्यूशन की ओर बढ़ेंगे। पहले सॉल्यूशन के लिए आपको अपने Instagram एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। Instagram ओपन करने के बाद आपको बॉटम पर जो प्रोफाइल पिक शो होती है आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद हमें राइट साइड में थ्री लाइन्स शो होंगी, हमें इन पर टैप कर देना है। जिसके बाद इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने आ जाता है। यहाँ पर हमें अकाउंट सेंटर वाला ऑप्शन ऊपर दिखेगा, इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद हमें नीचे की तरफ स्क्रॉल करके पासवर्ड एंड सिक्योरिटी वाला ऑप्शन आ जाएगा, इस पर हमें क्लिक करना है। और यहाँ पर सिक्योरिटी चेक्स वाले सेक्शन के अंदर where you are logged in पर क्लिक करना है। जिसके बाद हमारे सामने जो हमारा Instagram अकाउंट है वो आ जाएगा, इसको हमें सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर जो मेरी एक डिवाइस शो हो रही होगी, हो सकता है आपके अकाउंट के अंदर बहुत सी डिवाइसेज यहाँ पर शो हो रखी होगी, तो वहाँ से आपको लॉग आउट करना है। सिर्फ एक डिवाइस को यहाँ पर आपको लॉग इन करके रखना है। तो यहाँ से जो फालतू की डिवाइस होगी वो यहाँ से लॉग आउट हो जाएगी। तो उसके बाद आपको यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर जो आपका पासवर्ड है उसको चेंज करना, और चेंज पासवर्ड का जो ऑप्शन है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। आप अपने Instagram अकाउंट को यहाँ पर आइएगा, करंट पासवर्ड एंटर करिएगा और अपने पासवर्ड को क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ से भी बैक आना है और जो अकाउंट सेंटर है इसी के अंदर रहना है और बिल्कुल ही लास्ट में पासवर्ड सिक्योरिटी पर क्लिक करने के बाद सिक्योरिटी चेकअप वाला ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन वाला जो ऑप्शन है उसको इनेबल करना होगा। आप यहाँ नीचे देख सकते हैं, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी वेरीफाई करेंगे तो टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन आपके Instagram अकाउंट पर लग जाएगा। और इसके बाद आपको करनी होगी रिपोर्ट, और रिपोर्ट करने के लिए हमें यहाँ से बैक आने के बाद बिल्कुल ही लास्ट में आना है। उसके बाद आपको सेटिंग एंड एक्टिविटी में आने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा हेल्प का, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पर टैप कर देना है। और यहाँ से आपको जो नीचे वाला ऑप्शन है shake phone to report a problem, इसको डिसेबल करके रिपोर्ट प्रॉब्लम पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा, यहाँ से इंक्लूड एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। और जैसे ही इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आता है, यहाँ पर जो आपकी प्रॉब्लम है उसको आपको डिस्क्राइब करना है। जैसे मुझे ये प्रॉब्लम यहाँ पर आ रही है तो आपको कुछ इस तरह से टाइप कर देना है जैसे मैंने कर रखा है। Dear Instagram support team, I am getting try again later error on my Instagram. Even though I have not violated Instagram policy in any way and have also updated my Instagram, but the problem persists. So please fix my problem as soon as possible. Thanks. उसके बाद जो error आपको आ रहा है उसका स्क्रीनशॉट लेना है और उसको आपको अपलोड कर देना है, यहाँ पर अटैच कर देना और सेंड पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद जो आपकी प्रॉब्लम है वो Instagram टीम के पास पहुंच जाती है और बहुत ही जल्दी आपकी इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कर दिया जाता है। लेकिन यहाँ से रिपोर्ट करने के बाद आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपको यहाँ से बिल्कुल बैक आना होगा। बैक आने के बाद अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। उसके बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हुए ऐप्स वाला ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है, मैनेज ऐप्स पर टैप कर देना है, सर्च बार पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना होगा Instagram. Instagram पर आपको टैप करना है और नीचे से क्लियर डाटा पर क्लिक करना है। यहाँ से करना है इसका क्लियर ऑल डाटा। तो क्लियर ऑल डाटा करने से पहले दोस्तों आपको इसका पासवर्ड याद रहना जरूरी है। तो आपको पासवर्ड याद होगा तभी आप यहाँ से क्लियर ऑल डाटा करिएगा, क्योंकि यहाँ से क्लियर ऑल डाटा करने के बाद आपको अपने Instagram पर दोबारा से लॉगिन करना पड़ेगा। तो आप जैसे ही यहाँ से क्लियर ऑल डाटा करते हैं तो आपको अपने प्ले स्टोर को ओपन करना है। यहाँ पर आपको सर्च करना होगा Instagram. तो आपको यहाँ पर यह भी चेक करना है कि Instagram पर कोई अपडेट आई हुई है। अगर आपको इस तरह से अपडेट देखने को मिलती है आप अपने Instagram को अपडेट कर लेना। अपडेट करने के बाद दोस्तों आपको दोबारा से Instagram पर लॉगिन करना है और वेट करना है 24 आवर्स से 48 आवर्स तक का, तो आपकी जो प्रॉब्लम है इजीली सॉल्व हो जाएगी। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी, जिन लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व होती है वो भी कमेंट करिएगा और जिनकी नहीं होती है वो भी कमेंट जरूर से करिएगा, ताकि आप लोगों के लिए भी कोई और सोल्यूशन लेके आया जा सके। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye friends, love you all, take care.